हाय एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है Laxmi kitchen में एक नई वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं प्याज, टमाटर, हरी मिर्च और बैंगन की बहुत ही टेस्टी रेसिपी, जिसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर बैंगन और सॉरी टमाटर और प्याज को हमने बिल्कुल बारीक बारीक लंबे लंबे पीसेस में कट कर लिया है। और बैंगन हमने ये छोटे वाले ले लिए हैं, पतले हैं जो लंबे वाले कह सकते हैं आप इसको। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी बैंगन की बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार रेसिपी। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ऑयल रख लिया है सरसों का। सरसों का ऑयल हमें अच्छा सा गर्म करना है, तो क्योंकि सरसों का ऑयल थोड़ा हार्ड होता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ऑयल हमारा अच्छा सा गर्म हो चुका है। अब हमें ऑयल के अंदर डालेंगे एक चम्मच के करीब जीरा और जो हमने प्याज कट किए थे बारीक बारीक लंबे लंबे पीसेस में उनको भी, और साथ में जो हमने टमाटर हरी मिर्ची को भी इसी तरीके से डाल देंगे। देखिए हरी मिर्ची को मैंने बीच से चीर दिया था। अगर आप अगर साबुत हरी मिर्ची कभी मत डालिए, क्योंकि ये तेल में डालते ही फूल जाती है और इससे फटने का डर रहता है, यानी कि कहीं भी चोट वगैरह भी लग सकती है। तो अगर आपको हरी मिर्ची इस तरीके से डालनी है तो बारीक इसमें बीच में से चीर लगा दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब इनको हम अच्छा सा फ्राई कर लेंगे, एकदम बढ़िया तरीके से फ्राई करेंगे। और फ्रेंड्स, जो मेरे चैनल में नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, इसके आगे जो बेल आइकन बटन है उसे प्रेस करें ताकि आगे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, कितनी शानदार हमारे टमाटर, प्याज और हरी मिर्ची फ्राई हो रहे हैं। इनको थोड़ा जल्दी फ्राई करने के लिए हमने इसमें नमक डाल दिया। नमक से जल्दी इसमें गलने में बहुत ही हेल्प मिलेगी और हल्दी से इसमें बहुत सुंदर कलर आएगा। और साथ ही में मैंने इसमें एक चम्मच के करीब धनिया और साथ ही में लाल मिर्ची पाउडर डाल दिया ताकि इसकी एक अच्छी सी ग्रेवी तैयार हो जाए। और अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे जिससे एकदम ये मसाला जले नहीं और बहुत ही शानदार हमारी जो बैंगन की सब्ज़ी है वो बनकर तैयार होगी। बैंगन को हमें पहले नहीं काटते क्योंकि बैंगन जो होते हैं वो काले पड़ जाते हैं, इसलिए जैसे ही हमारा मसाला तैयार होता है हम इतने में उसके बैंगन के पीसेस को कट कर लेंगे। देखिए इस तरीके से मैंने बैंगन को, एक बैंगन को चार पीसेस में कट कर लिया है। एक सीधा ही बस उसको बीच से चीर लगा दिया। आप देख सकते हैं कितने कच्चे कच्चे बढ़िया बैंगन है और इनकी सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनेगी, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये देखिए कितनी शानदार लग रही है। पूरे मसाले के साथ इसको अच्छे तरीके से कोट करेंगे और इसको थोड़ी देर के लिए इसी तरीके से चलाते हुए इन सारे बैंगनों के अंदर मसाले को अच्छा सा कर देते हैं। और अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी ताकि जो ये बैंगन है ये मसाला है अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो जाए और एकदम बढ़िया से हमारी ग्रेवी की तरह हमारी जो बैंगन की सब्ज़ी वो बनकर तैयार हो जाएगी। ज़्यादा बैंगन की सब्ज़ी में पानी की आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि बैंगन जो होते हैं सॉफ्ट होते हैं, वो जल्दी ही गल जाते हैं। इसलिए आप देख सकते हैं बैंगन जो हमारे अच्छे से बनकर तैयार हो चुके हैं, सब्ज़ी एकदम परफेक्ट तरीके से तैयार हो चुकी है। ग्रेवी के साथ बनाते हैं क्योंकि बैंगन की सब्ज़ी में थोड़ी ग्रेवी अच्छी लगती है, सूखी बैंगन की सब्ज़ी नहीं अच्छी लगेगी। अगर आपको ड्राई बनानी है तो बिल्कुल ड्राई बना लीजिए, नहीं तो थोड़ी ग्रेवी वाली ही बनाइए। ग्रेवी वाली बैंगन की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो फ्रेंड्स, अगर आज मेरी आज की बैंगन की रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में, रिलेटिव में मेरे चैनल को शेयर कीजिएगा। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, बैंगन की सब्ज़ी लगभग बन ही चुकी है। इसे हमें ज़्यादा नहीं बना, ज़्यादा तामझाम की ज़रूरत नहीं होती है, बिल्कुल सिंपल तरीके से ही बनकर तैयार हो जाती है और ग्रेवी के साथ तो ज़रूर बहुत ही अच्छी लगती है। तो आप भी इस प्रकार की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि रेसिपी कैसी बनी है। और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया उनका बहुत बहुत धन्यवाद। तो फ्रेंड्स, सब्ज़ी हमारी तैयार हो चुकी है। सब्ज़ी को हम अलग बर्तन में करेंगे सर्व और ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है। अब इसको हम अलग बर्तन में निकाल लेते हैं और सब्ज़ी देख सकते हैं एकदम ग्रेवी के साथ हमारी तैयार हो चुकी है एकदम बढ़िया तरीके से। तो बस हमें सब्ज़ी को इतने पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाएँगे, ज़्यादा पकता है तो हमारे जो बैंगन है वो गल जाते हैं, उसमें फिर सब्ज़ी का टेस्ट नहीं आता है। आप देख सकते हैं ऐसी इतनी ग्रेवी हमें ज़रूर चाहिए क्योंकि जो बैंगन होते हैं बिल्कुल सूखे नहीं खाए जाएँगे, इनको थोड़ा सा ग्रेवी के साथ ही अच्छा लगता है। तो ये देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं, सब्ज़ी कितनी देखने में जितनी सुंदर लग रही है फ्रेंड्स, उतनी ही खाने में टेस्टी बनी है। आप इसके अंदर कोई गरम मसाला, हरा धनिया, सूखी मेथी जो भी ऐड करना चाहते हैं वो ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर ना ही तो इसमें कोई धनिया जो सॉरी बस गरम मसाला वगैरह डाला है। बस थोड़ा सा हरा गार्निश के लिए मैंने यहाँ पर थोड़ा हरा धनिया जिसको मैंने बारीक बारीक कट करके वो हम इसमें लास्ट में ऐड कर देंगे जब हम सब्जी को सर्व करेंगे। तो आप भी पूरी तरीके से ऑप्शनल है, अगर आपको अच्छा ना लगे तो आप उसमें स्किप कर सकते हैं, लेकिन धनिया से डालने से बहुत ही टेस्टी सब्जी बनेगी, तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये देखिए कितनी शानदार हमारी सब्ज़ी तैयार हो चुकी है। अब इस सब्ज़ी को मैं अलग बर्तन में निकाल लेती हूँ। देखिए ये हमने एक बाउल ले लिया है और बाउल के अंदर हम सब्ज़ी को पूरी को निकाल लेंगे और ऊपर से गार्निश के लिए थोड़ा सा हरा धनिया जो पत्तियों को मैंने काट करके रखा है उस पत्तियों को इसमें डाल देंगे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं एक ऐसी ही सिंपल सी और आसान सी रेसिपी के साथ Laxmi kitchen. तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज की छोटे लंबे बैंगन की सब्ज़ी आपको कैसी लगी। सब्ज़ी तो देखने में बहुत ही अच्छी है फ्रेंड्स, खाने में ही इतनी टेस्टी बनेगी, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और मिलते हैं एक ऐसी सिंपल सी आसान सी रेसिपी के साथ। Thank you, bye bye.